अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, कुवैत से आज की इम्पोर्टेंट खबर है। कुवैत के डीजीसीए ने बताया कि कुवैत एयरपोर्ट पर फ़्लाइटों को शाम तक के लिए प्रतिबंध किया जा सकता है। उन्होंने बताया कि कुवैत के ज़्यादातर एरिए में भारी मात्रा में बारिश को देखा गया और धूल भरी आंधी चली है, जिसको लेकर कुवैत एयरपोर्ट फ्लाइट पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है, जिससे कुवैत एयरपोर्ट पर ठहरे सभी यात्रियों को काफ़ी ज़्यादा परेशानी हो सकती है। लेकिन बताया है कि मौसम सही होने के बाद जल्द ही सभी चीज़ को नॉर्मल किया जाएगा। साथ ही कुवैत के खेतान एरिए को अचानक से घेर लिया गया, जिसमें 1220 उल्लंघन दर्ज किए। बता दें कि कुवैत के आंतरिक मंत्रालय के उप सचिव लेफ्टिनेंट जनरल अनवर अलबर्जिस के फैसले पर यह अभियान को शुरू किया गया। ट्रैफिक डिपार्टमेंट की देखरेख और उपस्थिति में सभी कारों की जांच और टेक्निकी जांच के लिए अभियान चलाया गया था। साथ ही कुवैत के फरवानिया इलाके में तीन डोमेस्टिक वर्कर ऑफिस को कुवैती पुलिस ने बंद करा दिया है, यानी कि घरेलू कामगार के कार्यालय। बता दें कि ये तीनों ऑफिस डोमेस्टिक वर्कर को हायर करते थे, लेकिन कुवैत ने अब इन्हें हमेशा के लिए प्रतिबंध कर दिया है। साथ ही कुवैत में दो डॉक्टर ने मिलकर एक पेशेंट की आंखों की रोशनी को छीन लिया है। बताया है कि इन्होंने ये जानबूझकर किया है, उसकी आंखों में कोई गलत जेल डाला है जिसको लेकर उसकी आंखों की रोशनी चली गई है। लेकिन कुवैत ने इन दोनों डॉक्टर को जुर्माने के साथ साथ एक साल कैद की सज़ा सुनाई है। तो दोस्तों, ये थी कुवैत से आ रही कुछ लेटेस्ट अपडेट जो मैंने आप तक शेयर करी। दोस्तों, कुवैत की ऐसी ही खबर के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारा नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।